नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important M C Q by Sandeep में। दोस्तों डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर की तैयारी के क्रम में आज हम साइंस का दूसरा पार्ट अपलोड कर रहे हैं। सारे सब्जेक्ट पूरे फुल कोर्स पढ़ाऊंगा अपने इस चैनल के माध्यम से, और गणित के वीडियोस के लिए एक दूसरा चैनल है, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उस चैनल का, आप वहां से जाकर गणित के वीडियोस देख सकते हैं। आज ही मैंने त्रिकोणमिति से संबंधित प्रश्नों का एक और वीडियो अपलोड किया है, आप लोग जाकर जरूर देखिए क्योंकि मैथ्स भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम साइंस के बीस प्रश्न लेंगे और ये टॉपिक नंबर टू से है, और टॉपिक नंबर टू के दो वीडियो बनेंगे। एक वीडियो में मैंने बीस प्रश्न लिए हैं और टॉपिक टू का ही एक और वीडियो बनाऊंगा, वो भी आप जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो प्रश्न लिए हैं हमने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उनको देखिए, और उनमें से कुछ प्रश्न ऐसे भी हैं, दो तीन चार प्रश्न ऐसे भी हैं जो पहले भी पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाएं ताकि आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, खनिज किसे कहते हैं? खनिज किसे कहते हैं? जो भी धातुएं कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि पृथ्वी के खनन से प्राप्त होते हैं खनिज कहलाते हैं। यानी जो भी धातुएं पृथ्वी के खनन से प्राप्त होते हैं यानी खुदाई से प्राप्त होते हैं वो खनिज कहलाते हैं। खनिज पृथ्वी के तल पर, भूपर्पटी में तथा समुद्र में पाए जाते हैं। तो ये चीज आप समझ गए, जो खनिज होते हैं वो पृथ्वी के तल पर भी पाए जाते हैं यानी सतह पर, भूपर्पटी पर और समुद्र में पाए जाते हैं। आगे देखते हैं अयस्क किसे कहते हैं। सीधा एक नंबर में परिभाषा आती है, दो नंबर में परिभाषाएं आती है सब। अयस्क किसे कहते हैं? उन शैलों को अयस्क कहते हैं जिनमें वे खनिज हों, जिनमें कोई धातु आदि महत्वपूर्ण तत्व हो। अयस्कों को खनन करके बाहर लाया जाता है, फिर इनका शुद्धिकरण करके महत्वपूर्ण तत्व प्राप्त किए जाते हैं। यानी जब खनन किया जाता है तो जो धातु होती है वो अयस्क के रूप में प्राप्त होती है। अयस्क में तमाम अशुद्धियां मिली होती हैं और उन अशुद्धियों को हटाकर जो मेन धातु है, जो शुद्ध धातु है, वो प्राप्त किया जाता है। हेमेटाइट किसका अयस्क है? तो हेमेटाइट लोहा का अयस्क है। ये अभी तक दो बार पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विभिन्न धातुओं के प्राप्ति स्थान लिखो, मतलब कौन सी धातु कहां पर कौन से राज्य में ज्यादा पाई जाती है। तो चलिए पूरा चार्ट है, इसको अच्छे से समझ लीजिए, कहीं भी कुछ भी पूछा जा सकता है। जो लोहा है इसके अयस्क का नाम है हेमेटाइट, और ये कहां कहां मिलता है? बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
बात करें तांबा की, इसका जो अयस्क है वो है कॉपर पाइराइट और ये कहां कहां पाया जाता है? आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान। बात करें सोना की यानी गोल्ड, ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है। जो भी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाएगी उसका अयस्क नहीं होगा, क्योंकि जो अयस्क होता है उसमें धातु और अशुद्धियां मिली होती हैं, लेकिन जो सोना होता है ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है। यानी जो सोना है मुक्त अवस्था का मतलब ये है कि एज it is ये सोना जो है वो खनन करके निकाल लिया जाता है, इसमें कोई अयस्क नहीं होता, कोई अशुद्धियां नहीं होती हैं। थोड़ी बहुत जो अशुद्धियां होंगी वो नाम मात्र की होती हैं, तो उनको मुक्त अवस्था में कहा जाता है। अब सोना कहाँ पाया जाता है ज्यादा से ज्यादा? कोलार की खान यानी कर्नाटक में और आंध्र प्रदेश में। एल्यूमिनियम की बात करें तो इसके अयस्क का नाम है बॉक्साइट और ये पाया जाता है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उड़ीसा, तमिलनाडु, गुजरात, जम्मू कश्मीर। कैल्शियम की बात करें, इसका जो अयस्क है वो है चूना पत्थर, यह सभी राज्यों में पाया जाता है। संगमरमर के रूप में यह राजस्थान तथा मध्य प्रदेश में पाया जाता है। तो ये चीज आप अच्छे से क्लियर कर लीजिए, इसके अयस्क का क्या नाम है और इसकी प्राप्ति स्थान कहाँ कहाँ है। अगला प्रश्न है, प्रकृति में मुक्त अवस्था में उपलब्ध कुछ धातुओं के नाम लिखो। अभी मैंने आपको बताया जो मुक्त अवस्था में उपलब्ध होते हैं उनको क्या कहते, उनको कैसे होते हैं कि वो जो होते हैं मुक्त अवस्था में उनको एज it is जैसे है, जैसे मान लीजिए गोल्ड है तो जैसे गोल्ड आप लोग देखते हैं ना, ऐसे ही खनन करके निकाला जाता है, इसमें कोई अशुद्धियां ज्यादा नहीं होती। प्लेटिनम, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर ये सब कैसे प्रकृति में मुक्त अवस्था में उपलब्ध धातु हैं। धातु कर्म की परिभाषा लिखो। अयस्क से शुद्ध धातु प्राप्त करने की क्रिया को धातु कर्म कहते हैं। अभी मैंने आपको बताया अयस्क में अशुद्धियां मिली होती हैं, धातु के साथ अशुद्धियां मिली होती हैं, तो उस अयस्क से शुद्ध धातु प्राप्त करने की जो क्रिया होती है उसे धातु कर्म कहते हैं। अगला है, जिन अयस्कों या उनकी अशुद्धियों में चुंबकीय गुण होते हैं तो उनमें अशुद्धियों को पृथक करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है। जिन अयस्कों या उनकी अशुद्धियों में चुंबकीय गुण होते हैं तो उन अशुद्धियों को अलग करने के लिए चुंबकीय पृथक्करण विधि का उपयोग किया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं, निस्तापन क्या है। अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उसके गलनांक से नीचे गर्म करके धातु ऑक्साइड में बदलने की क्रिया को निस्तापन कहते हैं। एक नंबर में एक प्रश्न आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप चाहे तो रट लीजिए। अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उसके गलनांक से नीचे गर्म करके धातु ऑक्साइड में बदलने की क्रिया को निस्तापन कहते हैं।
जैसे इसका एक उदाहरण है, लेड कार्बोनेट यानी P B C O three युक्त अयस्क को गर्म करने पर लेड कार्बोनेट लेड ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। ये इसका एक उदाहरण है निस्तापन का। अगला जो प्रश्न है, धातुओं के निष्कर्षण हेतु प्रयोग की जाने वाली कुछ भट्टियों के नाम लिखो। जब धातु का शुद्धिकरण होता है तो कुछ भट्टियों का प्रयोग किया जाता है। वो भट्टियां कौन सी हैं? मफल भट्टी, परावर्तनी भट्टी, वात्या भट्टी, बेसेमर परिवर्तक और विद्युत भट्टी। ठीक है, ये पांच प्रमुख भट्टियां हैं जो कि धातुओं के निष्कर्षण हेतु प्रयोग की जाती हैं। अगला प्रश्न है, धातु की प्रक्रिया में, धातु कर्म की प्रक्रिया में अंतिम चरण कौन सा है? अभी मैंने आपको बताया था धातु कर्म क्या है। अयस्क से अशुद्धियों को हटाकर धातु को प्राप्त करने की क्रिया को धातु कर्म कहते हैं। अब इसमें अंतिम चरण कौन सा है? तो अंतिम चरण है आपका धातु का शोधन। यहाँ पर मैंने पांचों चरण लिख दिए हैं ताकि आपको कंफर्म हो जाए। और लेकिन यहाँ पर पूछा अंतिम चरण, अगर आपकी परीक्षा में अंतिम चरण पूछे तो आपको सिर्फ इतना लिखना है धातु का शोधन, क्योंकि वहां पर मैं वहां पर समझाना नहीं है, वहां पर सिर्फ और सिर्फ एग्जैक्ट आंसर लिखना है, टू the point answer लिखना है कि अंतिम चरण कौन सा है, तो वो है धातु का शोधन। सीधा एक नंबर ले लीजिए। अगला जो है, वात्या भट्टी के उपयोग से निष्कर्षण होने वाली किन्हीं दो धातुओं के नाम लिखो। अब वात्या भट्टी के उपयोग से तांबा और लोहा, इन दो धातुओं का निष्कर्षण होता है। पिग आयरन क्या है? वात्या भट्टी से प्राप्त लोहा पिग आयरन कहलाता है। क्लियर, एक लाइन में परिभाषा इसकी, पिग आयरन क्या है, कच्चा लोहा क्या है। वात्या भट्टी से प्राप्त लोहा पिग आयरन कहलाता है। इसमें तिरानवे प्रतिशत लोहा होता है, चार से पांच प्रतिशत कार्बन होता है और शेष सल्फर, फास्फोरस, सिलिकॉन की अशुद्धियां उपलब्ध होती हैं। अब अशुद्धियां इसलिए उपलब्ध होती हैं क्योंकि ये कच्चा लोहा है, ठीक है। और पिग आयरन जो होता है वो वात्या भट्टी से प्राप्त होता है और एकदम शुद्ध नहीं हो पाता है। अब इसका उपयोग कहां कहां किया जाता है? सीधा एक नंबर में प्रश्न आता है कि पिग आयरन का उपयोग कहां कहां होता है। तो इसका उपयोग पाइप बनाने में, स्टोरेज टंकी बनाने में, नहाने का टब बनाने में, कूड़ादान बनाने में उपयोग किया जाता है। अगला जो प्रश्न है, कौन सा धातु द्रव अवस्था में होता है? तो वो है आपका पारा, मरकरी, ठीक है। अगला है, कुछ मुलायम धातुओं के नाम लिखो। सामान्यतः जो धातुएं होती हैं वो कठोर होती हैं, लेकिन कुछ मुलायम धातुएं भी, जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और पारा जो है वो तो आपको मालूम है, द्रव अवस्था में होता है। अगला जो है तन्यता क्या होती है? तन्यता धातुओं को खींचकर तार बनाया जा सकता है। धातुओं को तार के रूप में परिवर्तित करने के गुण को तन्यता कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आप रट लीजिए, तन्यता किसे कहते हैं। धातु और अधातु में अंतर बताओ। अब धातु और अधातु में अंतर आप देख लीजिए। जो धातु होते हैं सामान्यतः ठोस होते हैं और जो अधातु होते हैं ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में होते हैं। पारदर्शिता के मामले में जो धातु होते हैं वो अपारदर्शी होते हैं, मतलब एक तरफ से दूसरी तरफ नहीं दिखाई देता है। कुछ धातु पारदर्शी होते हैं और कुछ अपारदर्शी होते हैं तथा कुछ पारभासी होते हैं। घनत्व की बात करें तो धातु अधिक घनत्व और उच्च गलनांक के होते हैं। अधातुओं का घनत्व और गलनांक प्रायः कम होता है। चमक की बात करें तो धातुओं में विशेष चमक होती है जिसे धात्विक चमक कहते हैं। ग्रेफाइट, हीरा और आयोडीन के अतिरिक्त अन्य अधातुओं में कोई विशेष चमक नहीं होती। तो ये आपके सामने चार मुख्य पॉइंट लिखे हुए हैं, धातु और अधातु में अंतर। अगर आप इतने लिख देंगे तो आपको दो में दो नंबर बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ विद्युत सुचालक कौन सी धातु है? तो वो है चांदी। याद रखिएगा, चांदी का जो चिन्ह होता है वो होता है एजी। चुंबक के गुण और उपयोग लिखो। चुंबक के गुण। चुंबक मैग्नेट वह पदार्थ वह वस्तु है जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। चुंबकीय क्षेत्र अदृश्य होता है और चुंबक का प्रमुख गुण आसपास की चुंबकीय पदार्थों को अपनी ओर खींचने एवं दूसरे चुंबकों को अपनी ओर आकर्षित या प्रतिकर्षित करने का गुण इसी के कारण होता है। तो चुंबक का जो प्रमुख कारण है वो अपने आसपास की चुंबकीय पदार्थों को अपनी ओर खींचता है, दूसरे चुंबकों को आकर्षित और प्रकर्षित करता है, प्रतिकर्षित करता है। ठीक है, अगर सेम पोल होंगे तो वो प्रतिकर्षित करेंगे। जैसे मान लीजिए दो मैग्नेट हैं, एक है, इनके पोल होते हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और एक दूसरा है, इसके भी लिखा हुआ है नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अब यहां आप देखिए ये है साउथ पोल और ये है नॉर्थ पोल, तो ये क्या होंगे, ये एक दूसरे की तरफ आकर्षित होंगे। ठीक है, अगर यहीं पर हम क्या करें, यहां पर हम कर दें, अगर ये एन ये है एस, मतलब नॉर्थ पोल साउथ पोल, और इधर हम साउथ पोल कर दें और इधर नॉर्थ पोल कर दें, तो ये कि देखिए यहां भी साउथ पोल यहां भी साउथ पोल, तो ये क्या करेंगे, ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, मतलब एक दूसरे को धक्का देंगे, मतलब आपस में कभी आकर्षित नहीं होंगे। तो ये चीज आप समझ लीजिए कि आकर्षित और प्रतिकर्षित करने का गुण है। अब इसका उपयोग कहां कहां होता है? चुंबक न केवल बच्चों के खिलौनों में इस्तेमाल होता है, बल्कि नकली सिक्कों का पता लगाने में भी इनका इस्तेमाल किया जाता है।
यह loud speaker, motors, calculator, computer, radio, scooter आदि का एक अनिवार्य भाग है। तो आपने ये देखा चुंबक के गुण और चुंबक के उपयोग। आगे है पीतल किन धातुओं से मिलकर बना होता है? पीतल कॉपर और जिंक, यानी कॉपर को कहते हैं तांबा, जिंक को कहते हैं जस्ता। काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कहीं कॉपर मिल जाता है तो वो समझ नहीं पाते हैं। तांबा होता है, कॉपर का हिंदी मतलब होता है तांबा, जिंक का हिंदी मतलब होता है जस्ता। अब पीतल जो होता है उसमें क्या होता है, जो कॉपर यानी तांबा होता है वो साठ से अस्सी परसेंट होता है और जिंक बीस से चालीस परसेंट होता है। तो ये चीज आप क्लियर समझ लीजिए। बहुत बार पूछा जा चुका है और इस बार भी पूछे जाने की संभावना है कि पीतल किन धातुओं से मिलकर बना होता है। अगला जो प्रश्न है, धातुओं को संक्षारण से कैसे बचाया जा सकता है? संक्षारण आप समझते हैं कि धातु जो है गलने लगती है, तो धातुओं को संक्षारण से कैसे बचाया जा सकता है? पेंट का लेप लगाकर, पेंट कर दिया, मान लीजिए आपने देखा होगा आपके घर में लोहे के गेट होंगे, लोहे की खिड़कियां होंगे, तो उसमें पेंट लगा दिया जाता है जिससे क्या हो, वो जो लोहा है वो गले ना, खराब ना हो। ग्रीस या तेल लगाकर भी धातुओं को संक्षारण से बचाया जा सकता है। गैल्वेनीकरण यानी धातु के ऊपर धातु चढ़ा दी जाती है। विद्युत लेपन यानी इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर दी जाती है, और या फिर उसका मिश्र धातु बना दिया जाए। मिश्र धातु जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो पीतल होती है वो दो धातुओं से मिलकर बनी होती है। अब अगर तांबा अकेले रहेगा तो ये खराब हो जाएगा। अब तांबा और जस्ता को मिला दिया तो ये बन गया पीतल। अब पीतल बन गया तो पीतल बन के ये बिल्कुल सुरक्षित हो गया। आप इसको चाहे जितनी देर तक, चाहे जितने सालों तक खुला छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गए आपके बीस प्रश्न। अब इसी जो टॉपिक है, इसी टॉपिक से एक और वीडियो आएगा आपका साइंस में, तो वो भी आप जरूर देखिएगा। तो दोस्तों यहां पर अब आपके लिए क्या प्रश्न है वो देख लीजिए। मिश्र धातु है पीतल, तांबा, जस्ता, टिन। अब इन चारों में से मिश्र धातु कौन सी है वो हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। और मैथ के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया है, आप वहां से जाकर मैथ के वीडियोस भी देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।